अगर हेल्दी ब्रेकफास्ट ऑप्शंस की बात करें तो उसमें इडली ज़रूर से आती है और आज मैं आप लोगों के लिए इडली की ऐसी एक यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ जिसको कि बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और इंस्टेंट रेसिपी है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ सृष्टि और आज मैं आप लोगों के लिए इडली बॉल्स की रेसिपी लेके आई हूँ जिसमें कि आपको बिल्कुल भी भिगोने पीसने की ज़रूरत नहीं है, fermentation की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल इंस्टेंट बन जाती है। साथ ही साथ आप चाहें तो इसको बच्चों की टिफ़िन में दे सकते हैं, सुबह के ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं या फिर चाहे तो शाम के स्नैक्स में भी इंजॉय कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के इस रेसिपी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई रखी है हाई फ्लेम पर और उसमें हम डाल देंगे डेढ़ कटोरी जितना पानी। एक कटोरी सेट कर लीजिएगा और उसी से सारे मेजरमेंट करिएगा। देन हम ऐड कर देंगे some salt as per the taste और टू टीस्पून जितना यहाँ पर देसी घी मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो वेजिटेबल ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। अब पानी में बिल्कुल अच्छे से उबाल आने देना है और जैसे ही पानी उबल जाएगा उसके बाद गैस को हमें बंद कर देना है और बबल्स को सेटल होने देना है। तो यहाँ पर बबल्स बंद हो गए हैं और इसमें मैंने डाल दिया डेढ़ कटोरी जितना चावल का आटा। अब इस चावल के आटे को पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और फ्लेम अभी भी बंद है और इसको फटाफट हमें मिक्स करना है क्योंकि ये बहुत जल्दी सूखने लगता है। और ये जो हम मिक्स करेंगे ऐसे ही रफली रहेगा, इसको बहुत स्मूथ नहीं करना है और ढक करके करीब 12 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। 12 मिनट बाद ये हल्का सा गुनगुना रह जाएगा और तब हमें इसको नीट करना स्टार्ट करना, यानी कि एक आटे की तरह इसको बनाना है। मैंने कटोरी में थोड़ा सा सादा पानी ले लिया क्योंकि थोड़ा गर्म रहता है और हाथों में ज़्यादा गर्म लगे तो दो से तीन बार आप इस तरीके से हाथों को पानी में डुबो सकते हैं और फिर इसको इस तरीके से आटे की तरह जोड़ना शुरू कर देना है। तो यहाँ पर थोड़ी देर में आप देखेंगे कि इस तरीके से जुड़ना शुरू हो जाएगा। इसमें कोई भी पानी वगैरह डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और हाथों को भी बस ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन बार आप पानी में डुबो सकते हैं, इससे ज़्यादा मत करिएगा। यहाँ पर ये आटा हल्का सा ये गूंद गया है तो मैंने एक टीस्पून जितना देसी घी डाल दिया था और वापस से इसे हमें गूंद लेना है। तो यहाँ पर ये आटा हमारा बन करके रेडी है कुछ इस तरीके से। और अब हम क्या करेंगे, इसमें से थोड़े थोड़े से पोर्शंस लेंगे और उसको इस तरीके से पहले हमें लंबा कर लेना है और इसमें से छोटे छोटे गोल गोल पोर्शन हमें तोड़ लेने हैं। तो इस तरीके से छोटे छोटे से पोर्शंस हमें तोड़ने हैं और फिर एक पोर्शन हम लेंगे और हाथों के बीच में इस तरीके से गोल करते हुए हमें एक स्मूथ एकदम इस तरीके से चिकनी इसकी बॉल बना लेनी है। बिल्कुल भी देखिए इसमें क्रैक्स वगैरह नहीं है और आराम से बन जाती है ये। और हाथ में कोई भी पानी या ऑयल वगैरह लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल इसी तरीके से आराम से बन जाएगी। तो यहाँ पर इसी प्रोसेस से हमें सारी बॉल्स बना करके रेडी कर लेनी है। तो बॉल्स हमारी यहाँ पर बन करके रेडी हैं सारी और चलिए अब हम इसको स्टीम कर लेते हैं।
तो यहाँ पर एक स्टीमर मैंने रखा हुआ है, आप चाहें तो कढ़ाई में भी इसको स्टीम कर सकते हैं या किसी दूसरे बर्तन में भी इसको आराम से स्टीम कर सकते हैं। पानी में यहाँ पर बॉयल आ चुका है तो यहाँ पर मैंने इस तरीके का स्टीमिंग वेसल रख दिया है और इसको आपको ग्रीस कर लेना है ऑयल से या देसी घी से। तो यहाँ पर मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से ग्रीस कर लिया है और ये जो इडली बॉल्स हमने बना करके रखी थी, इन सारी इडली बॉल्स को हम इसमें डाल देंगे और सेपरेट इस तरीके से कर देंगे ताकि एक के ऊपर एक ना रहे। और फिर इसको कवर करके हमें करीब पंद्रह मिनट के लिए स्टीम होने देना है। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। पंद्रह मिनट के बाद ये कुछ इस तरीके की स्टीम हो जाएंगी और थोड़ा सा साइज़ भी इनका बढ़ जाएगा। तो अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं और एक तड़का प्रिपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई में वापस से मैंने दो चम्मच जितना देसी घी डाला था, एक चम्मच जितना उड़द दाल, आधा चम्मच जितना चना दाल और एक टीस्पून जितना राई। इसको चटकने देंगे, हल्का इस तरीके से चला लेंगे और फिर हम यहाँ पर डाल देंगे एक चुटकी जितना हींग। तीन यहाँ पर मैंने कटी हुई हरी मिर्च ली है और यहाँ पर पंद्रह से बीस मैंने कड़ी पत्ते लिए हैं। तो इसको भी इस तरीके से हमें चला लेना है थर्टी सेकेंड्स के लिए। और फिर उसके बाद ये सारी की सारी इडली बॉल्स हमें यहाँ पर डालना है। उससे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनी हुई है और ये बिल्कुल भी आपस में एक दूसरे से नहीं चिपकेंगी स्टीम करते वक्त भी। तो यहाँ पर सारी बॉल्स हमें इस तरीके से डाल लेनी है और उसके बाद हमें इसको हल्का सा चला लेना है। तो इसको बहुत ज़्यादा हमें ओवर कुक नहीं करना है, बस एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें इसको पका लेना है और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा salt as per the taste और उसके बाद वापस से इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो गया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और वापस से इसे मिक्स कर लेंगे। साथ में इसमें डाल देंगे चिली फ्लेक्स। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हो तो थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दीजिएगा, तो उससे कलर भी अच्छा हो जाता है, साथ ही साथ टेस्ट भी इसका अच्छा हो जाता है। अगर आप ज़्यादा मिर्च नहीं खाना पसंद करते हैं तो मिर्च को आप अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये इडली हमारी बन कर के रेडी है और अब चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। और थोड़ा सा मैं आपको इसे पास से भी दिखाती हूँ कि ये देखिए ये कितनी ज़्यादा अमेजिंग लग रही है, कलरफुल है, इसमें हर तरीके के कलर्स आपको दिख रहे हैं। और एक इडली मैं आपको इस तरीके से भी दिखा देती हूँ कि इसकी सॉफ्टनेस बहुत ज़्यादा अच्छी है, एकदम सॉफ्ट बनी हुई है। और बीच में से भी तोड़ के आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए अंदर से भी एब्सोल्युटली सॉफ्ट है। तो इसी प्रोसेस से अगर आप लोग भी बनाएंगे तो आप लोगों की इडली भी ऐसी ही सॉफ्ट और tasty बनेंगी। और एक सजेशन बस दूंगी कि जो इडली की बॉल्स हैं ना वो छोटी ही साइज़ की रखिएगा, क्योंकि ज़्यादा बड़ी रखेंगे तो खाने में बीच में से प्लेन लगेगी आपको, खाने में उसका टेस्ट एकदम प्लेन आएगा। सो I hope कि आज की इंस्टेंट और tasty recipe आप लोगों को पसंद आई होगी। इसको ट्राई कीजिएगा ज़रूर से और मुझे बताना मत भूलिएगा। Till then stay blessed, keep watching my videos and bye bye from me.